Hey guys, this is Abhilash और आज मैं रिव्यू करूंगा dhoomam Movie का। dhoomam Movie आपको मिलेगी बुक माई शो पर, जहां पर आप इसे सिक्सटी रुपीज में रेंट करके देख सकते हो। और ये मूवी ओरिजिनली एक मलयालम मूवी है, बट यहां पर आपको ये हिंदी ऑडियो में भी मिल जाएगी। मूवी का रन टाइम है two hours and twenty two minutes का और जॉनरा है सस्पेंस थ्रिलर ड्रामा। तो कहानी शुरू होती है अविनाश नाम के एक बंदे से, जो कि एक सिगरेट कंपनी का मार्केटिंग हेड है, और वो प्रपोज करता है एक एंटी स्मोकिंग एड जो कि ट्रिगर करेगा लोगों को कि वो और ज्यादा सिगरेट पिए। और उसके इस पिच का रिजल्ट होता है कि अविनाश और उसकी वाइफ दिया पर हमला हो जाता है और अब वो डेंजरस चेन ऑफ इवेंट्स में फंस जाते हैं। तो अब ये दोनों यहाँ से कैसे बाहर निकलते हैं और ये सारे चेन इवेंट्स क्या है, ये सब जानने के लिए आपको ये मूवी देखनी पड़ेगी। अब कहानी लिखी है पवन कुमार ने और इनका लिखा स्क्रीन प्ले वाज हंड्रेड परसेंट एंगेजिंग। और सीरियसली मुझे कोई आइडिया नहीं कि लोगों को ये मूवी कैसे पसंद नहीं आई। First half was damn good. आप कुछ भी समझ नहीं पाओगे कि यार ये सब कर कौन रहा है और ये अविनाश के साथ ही क्यों हो रहा है। और फिर जब आपको लगेगा कि चलो भाई अब तो मूवी खत्म होने वाली होगी क्योंकि अविनाश को अपना सबक मिल गया और उसे अब इसी रियलिटी के साथ जीना होगा, बट इतने में बैम, इंटरवल। मतलब this was the best interval cut I have seen this year. इसके बाद हम हर पांच से सात मिनट में फ्लैशबैक और प्रेजेंट टाइमलाइन में जंप करते रहते हैं और ये चीज इसमें मुझे अच्छी लगी क्योंकि अभी प्रेजेंट में जो थ्रिल और सस्पेंस चल रहा है तो उसी का फ्लैशबैक हमको देखने को मिलता है। हमको ये समझ में आता है कि इस सस्पेंस की शुरुआत कहां से हुई। इसके अलावा मूवी का second half was predictable, but उसमें भी आपका एंगेजमेंट लेवल कम नहीं होगा। उल्टा आपको देखकर मजा आएगा कि आपने जो प्रेडिक्ट किया था वो सही है तो वो कितना सही है, हंड्रेड परसेंट सही है या एटी परसेंट सही है, ऐसा सब। फिर इस स्टोरी में एक बहुत अच्छा सोशल मैसेज भी है, नो स्मोकिंग का ऑब्वियसली। बट ये मूवी आपको एक दो टेक्निकल टर्म्स के बारे में भी बताती है जो कि आप मूवी के बाद गूगल करोगे तो आपको पढ़ने में इंटरेस्ट भी आएगा। फिर इस मूवी में लॉजिक का अच्छा खासा ध्यान रखा गया है, जैसे कि एक सीन में इस मिनिस्टर का पीए बोलता है कि उनको मारना पड़ेगा, तो एज ए व्यूअर आपको लगेगा कि उनको क्यों मारना पड़ेगा भाई, उनका तो कोई लेना देना ही नहीं है। और इतने में ये हीरो खुद ही बोल देता है कि यार उनको क्यों मारना पड़ेगा भाई, उनका तो कोई लेना देना ही नहीं है। तो फिर पीए बोलता है कि देखो बेटा ये सब पॉलिटिक्स में ऐसे ही चलता है, उनको मारना पड़ेगा मतलब मारना ही पड़ेगा। तो ऐसे करके ना लॉजिक्स का अच्छा खासा ध्यान रखा गया है। प्लस इस मूवी की स्टोरी को जितना हो सके उतना डाउन टू अर्थ रखा गया है और इस डाउन टू अर्थ और क्लोज टू रियलिटी के चलते आप में से कुछ लोगों को इस मूवी का एंड शायद पसंद नहीं आएगा। बट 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 मुझे एक बहुत बड़ी शिकायत है पवन सर से, and I want to ask him why Avinash. जब किडनैपर को मालूम है कि Avinash is just a puppet, वो सिर्फ एक कठपुतली है और उसके पीछे जो आदमी है वो कोई और है, तो वाई अविनाश? मतलब it was like कि अगर आप एक दिन सोचो कि मुझे मेरे घर की सफाई करनी है बट मैं सफाई की शुरुआत मेरे पड़ोसी के घर से करूंगा, तो यार ये कौन सा लॉजिक हुआ? तो ये एक छोटी सी शिकायत है मेरी, बाकी स्टोरी ओवरऑल बढ़िया है। एक्टिंग में फहाद फासिल ने पूरी जान फूंक दी है, he was ridiculously damn good. But Aparna Balamurthy के कैरेक्टर के लिए मुझे लगा कि उनका कैरेक्टर बहुत ज्यादा ओवर डिपेंडेंट था। एक्टिंग इनकी भी बहुत अच्छी है बट इमोशनली उनका कैरेक्टर अविनाश पर बहुत ज्यादा डिपेंडिंग था, जो कि एक हद तक देखने में अच्छा लगता है बट पूरी मूवी में फिर वो वैसा ही चलता रहता है। अब इनके अलावा जितने भी लोग थे मूवी में सबने कन्विंसिंग परफॉर्मेंसेस दी हैं, सो नो कंप्लेंट्स।
सिनेमेटोग्राफी वाज ओके, बट इस सिनेमेटोग्राफी को थ्रिल में बदल देने का काम किया है क्रॉप चॉप एडिटिंग ने, जो कि काबिले तारीफ है। और फिर इसको 200% के लेवल पर पहुंचाता है इस मूवी का साउंड डिजाइन। वैसे इस मूवी में दो गाने जो कि आपको बिल्कुल परेशान नहीं करेंगे या फिर सस्पेंस और थ्रिल को तोड़ने का या मारने का काम बिल्कुल नहीं करता। प्रोडक्शन डिजाइन अच्छा था, मतलब लोकेशंस और सेट्स बहुत सही तरीके से सेट किए इन लोगों ने और वो मूवी को एक ओवरऑल रिच फील देते हैं। अब डायरेक्टर है इस मूवी के पवन कुमार और मैं इनके काम से खुश हूं। इन्होंने अपने प्रोजेक्ट के जरिए एक बहुत बढ़िया थ्रिलर सस्पेंस डिलीवर किया है, साथ साथ में बहुत अच्छा सोशल मैसेज, उसके साथ साथ में कुछ इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट पॉलिसीज पर भी सवाल खड़े किए जिसका जवाब आई एम श्योर गवर्नमेंट के पास नहीं होगा। और फिर व्यूअर्स के लिए कुछ नए टेक्निकल टर्म्स जो कि आप मूवी के बाद गूगल करोगे तो आपको मूवी की सीरियसनेस पता चलेगी। बट इन सब के बावजूद वन क्वेश्चन, वाई अविनाश? बाकी मेरी मानो तो अगर साठ रुपए देकर अगर आपको ये मूवी देखनी पड़ रही है तो जरूर देखो, मैं तो बिल्कुल रेकमेंड करूंगा। It's a fantastic one time watch और इसे आप अपने फैमिली मेंबर्स के साथ भी देख सकते हो। और फाइनली मैंने इस मूवी को आईएमडीबी पर एट आउट ऑफ टेन दिया है और मैं अभी भी यही बोल रहा हूं कि मुझे नहीं पता कि लोगों को ये मूवी क्यों नहीं पसंद आई। बट मैं आप लोगों से भी जानना चाहूंगा कि अगर आपने ये मूवी देख ली है तो आपको कैसी लगी। अपने रिव्यूज कॉमेंट सेक्शन में लिखते हुए जाना। ये रिव्यू अगर आपको हेल्पफुल और लॉजिकल लगा तो please don't forget like and subscribe. और मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट रिव्यू में, तब तक ध्यान रखो अपना। Be awesome, bye bye.